सीरल नाम करण में नील उसकी इंगेजमेंट पेर हुए सारे ड्रामे की सचाई जाने में लगा हुआ है और उसको होता है अवनी पर डाउट अब उसने ठान लिया है कि वो अवनी की सचाई पता करके रहेगा सिरल नाम करण में अवरी ने फाइनली नील और रिया की इंगेजमेंट पर कड़े के पूरे ड्रामे से अपना पहला कदम सक्ससफुली पूरा कर लिया है उसने रिया के कड़े एक्सचेंज करके असली कड़े दयावंती के पर्स में डाल दिये थे क्योंकि उनके हिसाब से ये सब दयावंती ने किया है नील ये सब सुनकर अपनी मा को समझाने की कोशिश करता है और उसको शांत होने को कहता है लेकिन उसकी माँ उसकी सुनने को तयार ही नहीं होती है वो बहुत जादा कुसे में है और उस पूरी बात को लेकर वो बहुत टेंशन में भी है नील सोच में पढ़ जाता है और वो ये कंक्लूजन निकालता है कि ये सब एक्सिडेंट था ये किसी की बहुत सोची समझी चाल थी दयावंती मेहता के अगिन्स्ट नील को लगता है कि दयावंती मेहता को फसाया गया है नील का सबसे पहले ध्यान जाता है अवनी पर कि वो घर की मेंबर नहीं है और एक आउटसाइडर है इसलिए नील करता है डिसाइट कि वो अब अवनी के महता परिवार के रिष्टे के बारे में सब पता लगा के रहेगा इसलिए नील अब अवनी के अतीत के बारे में जानने की कोशिश करेगा कि आखिर उसके महता परिवार से क्या रिष्टे हैं अब देखते हैं कि क्या नील अबनी और दयामंती महता के रिष्टे की सच्चा ही पता लगा पाएगा या नहीं फेले शोर से जोड़ी सारी अबडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस